नमस्कार, आप देख रहे हैं The Pranav Talk, आपके साथ मैं हूं प्रणव कुमार। वर्ष 2013 सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया। इसके मुताबिक अगर किसी सांसद या विधायक को दो साल या उससे ज़्यादा की सज़ा मिलती है तो उसकी लोकसभा या विधानसभा की सदस्यता तत्काल प्रभाव से खत्म हो जाएगी। वो अगला चुनाव भी नहीं लड़ सकेंगे। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का सबसे बड़ा प्रभाव लालू प्रसाद यादव पर पड़ सकता था, क्योंकि चारा घोटाला मामले में फैसला आने वाला था। लालू की पार्टी उस वक्त मनमोहन सिंह सरकार का हिस्सा थी। ऐसे में मनमोहन सिंह सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ एक ऑर्डिनेंस लाई, जिससे सुप्रीम कोर्ट का फैसला इनफेक्टिव हो जाए। ऑर्डिनेंस की सबसे सिंपल डेफिनेशन है कि जब पार्लियामेंट का सेशन नहीं चल रहा हो, उस समय भारत सरकार द्वारा लाया गया कोई भी कानून ऑर्डिनेंस कहलाता है। 24 सितंबर 2013 कांग्रेस सरकार ऑर्डिनेंस की खूबियां बताने के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाती है। इसी बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस में rahul gandhi पहुंचते हैं और वे कहते हैं,
My opinion on the ordinance is that it's complete nonsense and that it should be torn up and thrown out. That's my opinion, my personal opinion on the ordinance.
rahul gandhi के इस बयान के बाद यह ऑर्डिनेंस वापस ले लिया जाता है। वर्ष 2019 लोकसभा चुनाव के प्रचार के दौरान कर्नाटक के कोलार में rahul gandhi ने मोदी सरनेम को लेकर आपत्तिजनक बयान दिया था। उन्होंने ललित मोदी और नीरव मोदी का हवाला देते हुए कहा था कि आखिर सभी मोदी चोर ही क्यों होते हैं। इस बयान के बाद गुजरात के विधायक पूर्णेश मोदी ने कोर्ट में मानहानि का दावा ठोक दिया था और कहा था कि इससे मोदी समुदाय की भावनाएं आहत हुई हैं। इसके बाद बिहार के तत्कालीन डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने भी एमपी एमएलए कोर्ट में मानहानि का केस किया था। वर्ष 2023 सूरत की एक कोर्ट ने rahul gandhi को इस मामले में दोषी माना और उन्हें दो साल की सजा सुनाई। हालांकि उन्हें बेल मिल गई, लेकिन क्योंकि कानून यही कहता है कि दो वर्ष या उससे अधिक की सजा पाते ही किसी विधायक या सांसद की सदस्यता समाप्त हो जाएगी। इसी के साथ कांग्रेस यह संदेश देने में जुट गई है कि rahul gandhi को भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलने की कीमत चुकानी पड़ी। यह संदेश कितनी दूर तक जाएगा और जनता इसे किस रूप में लेगी, इस पर निर्भर करेगा कि rahul gandhi को जनता की सहानुभूति मिल पाती है या नहीं। उसके लिए यह माहौल बनाना आसान नहीं होगा कि rahul gandhi भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहे थे, इसलिए सरकार ने छलबल से उनकी लोकसभा सदस्यता समाप्त करा दी, क्योंकि उन्हें अदालत ने मानहानि का दोषी पाया है और उनकी सदस्यता उसी तरह गई जैसे दर्जनों अन्य विधायकों और सांसदों की गई है। इनमें laluyadav से लेकर आजम खान तक हैं। चूंकि अलग-अलग मामलों में दोषी पाए गए जिन विधायकों और सांसदों की सदस्यता गई है, उनमें सभी दलों और यहां तक कि भाजपा के नेता भी शामिल हैं।
इसलिए कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों की ओर से यह बताना आसान नहीं होगा कि केवल विपक्ष के नेताओं को ही निशाना बनाया गया है। इससे पहले चारा घोटाला के मामले में 2013 में कोर्ट ने लालू यादव को दोषी ठहराते हुए पाँच साल के जेल की सजा सुनाई थी। इसके बाद उनकी सांसदी चली गई थी। साथ ही लालू सजा पूरी करने के छह साल बाद तक चुनाव नहीं लड़ सके थे। एमबीबीएस सीट घोटाले में कांग्रेस के सांसद राशिद मसूद की सदस्यता चली गई थी। राशिद कांग्रेस से राज्यसभा पहुंचे थे। कांग्रेस ने उन्हें यूपी से राज्यसभा में भेजा था। राज्यसभा सांसद रहते हुए उन्हें एमबीबीएस सीट घोटाले में दोषी पाया गया। कोर्ट ने साल 2013 में चार साल की सजा सुनाई थी। इससे उनकी सांसदी चली गई। उन्नाव में गैंग रेप केस में बांगरमऊ से विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। सुनाए जाने के बाद उनकी विधानसभा सदस्यता खत्म हो गई थी। फरवरी 2019 मुरादाबाद की एक विशेष कोर्ट ने 15 साल पुराने मामले में समाजवादी पार्टी नेता आजम खान और उनके विधायक पुत्र अब्दुल्ला आजम को दो साल की सजा सुनाई थी। इसके बाद उनकी विधायकी चली गई थी। राहुल मानहानि के दोषी इसलिए पाए गए क्योंकि उन्होंने इस बयान से माफी मांगने से इनकार कर दिया कि सारे मोदी चोर क्यों होते हैं। भारतीय जनता पार्टी यह बताने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली कि राहुल ने एक जाति विशेष के लोगों पर अभद्र टिप्पणी करके उनका अपमान किया था और उन्हें सजा अदालत ने सुनाई है। कहना कठिन है कि उन्हें हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से राहत मिलेगी या नहीं और कांग्रेस उनकी सदस्यता खोने का राजनीतिक रूप से फायदा उठा पाएगी या नहीं। राहुल की संसद सदस्यता समाप्त करने के फैसले पर विवाद स्वाभाविक है। कांग्रेस के आधिकारिक प्रवक्ता ही नहीं, उनकी हालिया सहयोगी बनी उद्धव ठाकरे की शिवसेना भी कह रही है कि राहुल की सदस्यता रद्द होना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पर हमला है। कांग्रेस कह रही है कि चूंकि पार्लियामेंट और पार्लियामेंट से बाहर राहुल निडर होकर बोल रहे हैं, इसलिए सरकार ने उनके खिलाफ कार्रवाई की और जैसे तैसे उनकी सदस्यता खत्म कर दी गई। इस बहस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला कहीं पीछे छूट गया है। राजनीति की जो रवायत है उससे कांग्रेस सुप्रीम कोर्ट के फैसले की अनदेखी कर मामले को राजनीतिक रंग देने की कोशिश करेगी। वहीं भाजपा चाहेगी कि मामला राजनीति के बजाय अदालत और राहुल के बयान पर ही केंद्रित रहे। कुछ महीनों बाद कर्नाटक, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव होने हैं। छत्तीसगढ़ और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है। ऐसे में उसकी कोशिश होगी कि इस मामले को पॉलिटिकल सेक्रीफाइस बताया जाए और मोदी सरकार के कदम को कटघरे में खड़ा किया जाए, ताकि राजस्थान और छत्तीसगढ़ में सत्ता कायम रखने के साथ कर्नाटक और मध्य प्रदेश में भाजपा से सत्ता छीनी जा सके। सूरत की अदालत के फैसले के बाद राजनीति में सकारात्मक बदलाव जरूर होगा। अब नेता बदजुबानी करने और बिना ठोस सबूत के आरोप लगाने से बचेंगे। आने वाले दिनों में ऐसे कुछ और फैसले दिख जाएं तो हैरानी नहीं होगी। कह सकते हैं कि भारतीय राजनीति पर भी इसका प्रभाव दिख सकता है। नेता संभल कर बोलना सीख ले तो इससे उनका और भारतीय राजनीति का फायदा ही होगा।